आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि आप अगर मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो किन तीन बातों का ध्यान आपको जरूर रखना है ताकि आप अपने मेंस के स्कोर को ना सिर्फ अच्छा कर पाएँ बल्कि आपको जो डिज़ायर रिजल्ट है वो प्राप्त हो सके। प्रीलिम्स के एग्जाम के बाद जब आप मेंस की तैयारी शुरू करते हैं तो सबसे पहली जो बात मैं आपको बताऊंगा, आपको ध्यान रखनी है, वो ये है, आप अपना मॉक देने का टाइम देखिए। आप अगर मॉक रात को देते हैं या सुबह देते हैं, दोपहर में देते हैं, कौन सा समय ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है तैयारी के हिसाब से, तो आप अपना जो मॉक है वो दोपहर से पहले दीजिए ताकि आपके पास जो मॉक को एनालाइज के बाद जो उस पर गलतियाँ हो रही हैं उनको सुधारने का समय मिल सके। जैसे अगर आप मान लीजिए आपने मॉक रात में दिया, दस बजे दिया और आप दस बजे मॉक दे रहे हैं, एक बजे तक आपने मॉक दिया, एनालाइज किया, सब कुछ किया, आपको गलतियां पता चल रही हैं। एक तो रात हो गई, आपको सोने का हो सकता है समय हो, तो फिर आप कहेंगे अच्छा कल सुबह उठेंगे उसको देखेंगे क्या क्या गलतियां हुई। तो जब आप ऐसे टाल देते हैं ना चीज़ों को, तो अगले दिन आप कुछ और नई चीज़ें आपके सामने होंगी, कुछ और नई बातें होंगी, तो थोड़ा सा दिमाग उस पर हट जाता है, आपकी क्या क्या गलतियाँ थी वो भी कम समझ में आती हैं। तो अगर आप अपना मॉक सुबह के वक्त देंगे तो उससे फ़ायदा क्या होगा, एक तो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका बेटर रहेगा, एग्जामिनेशन भी आपका उसी समय होगा। दूसरी चीज़ ये कि जब आप मॉक देंगे और उसमें गलतियां आपको पता चलेंगी तो आपके पास तुरंत वो समय होगा कि आप उन गलतियों पे ध्यान दे सकें कि कहाँ पे गलती और उसको आप उसी समय से सुधारना शुरू कर सकते हैं। जो दूसरी बात मैं आपको बताना चाहूँगा वो ये होगी कि करंट अफेयर को लेकर के बच्चे परेशान रहते हैं। कई सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे करंट अफेयर बीच में पढ़ते नहीं और मेंस का जब एग्जाम निकलता है तब करंट अफेयर पढ़ना शुरू करते हैं। तो ऐसे में उनके पास कम से कम, मैं कह रहा हूँ, तीन से चार हज़ार न्यूज़ेज रहती हैं जिनको कवर अप करना रहता है, और अगर आप उन न्यूज़ को नहीं कवर अप करते हैं तो आपका जो करंट अफेयर का सेक्शन होता है काफ़ी ख़राब जाता है। ऐसे में होता क्या है कि आपका पूरा दिन केवल करंट अफेयर पढ़ने में ही चला जाता है और उसके बावजूद भी आपको कॉन्फिडेंस नहीं डेवलप हो रहा होता है, क्योंकि इतना ज़्यादा करंट अफेयर ही होता है कि वो इतनी जल्दी अगर आप कवर अप करेंगे तो भी वो कहीं ना कहीं आपका छूटता रहता है, पढ़ी हुई चीज़ें एक दूसरे में मिक्स होती रहती हैं। तो अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको ना तो रीजनिंग सही से पढ़ पा रहे, ना क्वांट सही से पढ़ पा रहे, ना इंग्लिश सही से पढ़ पा रहे, या हिंदी कह लीजिए सही से नहीं पढ़ पा रहे। तो ऐसे में तो एक सेक्शन मान लीजिए बहुत ही अच्छा हो गया, बाकी सेक्शन तो आपके ख़राब हो गए। आपको क्या करना है, करंट अफेयर को हमेशा टाइम बाउंड करिए, अपने आप को एक समय में डालिए कि आपको दो घंटे तीन घंटे आपको एक समय देना होगा कि तीन घंटे हमको करंट अफेयर पढ़ना है। होगा क्या उससे कि अगर आप समय अपना नहीं देंगे, करंट अफेयर को बाउंड नहीं करेंगे, तो आप दिन भर में भी उतना ही पढ़ पाएंगे और रिटेन नहीं हो पाता है। आप एक ही चीज़ को बहुत पूरा एकदम रटे जा रहे हैं, वो रिटेन नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर आपने अपने आप को टाइम बाउंड कर लिया कि मुझे केवल दो ही घंटे या तीन घंटे करंट अफेयर पढ़ना और इस तीन घंटे मुझे इतने दिन के करंट अफेयर तैयार कर लेने हैं, तो आप देखेंगे कि आपको जितना आपने दिन भर में पढ़ा था उतना ही आप तीन घंटे में भी पढ़ पा रहे हैं, और जिसकी वजह से आपके पास बाकी सब्जेक्ट्स को देने के लिए भी काफ़ी समय बचेगा। तो ये बहुत ज़रूरी पार्ट है। जो तीसरी बात है वो ऐसी बात है ज़्यादातर आपको सुनने को नहीं मिलती, लेकिन जो बहुत इंपैक्ट करती है आपके एग्ज़ाम को, वो ये है कि आप अपनी सेहत का खास तौर पे ध्यान रखें। अभी एग्ज़ाम की तैयारी से लेकर के एग्ज़ाम जब तक हो नहीं जा रहा है, बाहर की खाने पीने से बचिए, क्योंकि आजकल वैसे भी बीमारियाँ बहुत फैली हुई हैं। मच्छरों से अपने आप को बचा करके रखें, खाने पीने का ध्यान रखें, क्योंकि अगर आप अभी बीमार पड़ गए, कोई भी इस समय बीमारी होगी तो आप एक हफ्ते से पहले ठीक नहीं होंगे। उसमें आपका पूरा रूटीन गड़बड़ हो जाएगा, आपका दिमाग भी वैसे ही ख़राब हो जाएगा, नेगेटिविटी फैल जाएगी और फिर आपका एग्ज़ाम तो गया, फिर अच्छे से नहीं हो पाएगा। अगर आप एग्ज़ाम से सोचिए पहले बीमार पड़ गए, मतलब आपका ये रूटीन चलता रहा, बाहर के चाट टिक्की समोसे चलते रहे आपके, एग्ज़ाम से एक दिन पहले दो दिन पहले आप बीमार पड़ गए, आपको डेंगू हो गया, मलेरिया हो गया, टाइफाइड हो गया या नॉर्मल सा वायरल फीवर ही आपको हो गया है, तो ऐसे में एग्ज़ाम में आप फीवर के साथ बैठेंगे भी तो आपका दिमाग क्या चलेगा, कुछ नहीं। ये बात बहुत सारे बच्चे ध्यान नहीं देते हैं, सोचते हैं कि तैयारी अभी जो बहुत प्रेशर है तो क्या करते हैं ना, खाना बाहर का ले लेते हैं, बाहर से खा लेते हैं और यहाँ पे वो अपने आप को संकट में डाल रहे होते हैं। तो चाहे आप खिचड़ी बना लीजिए, अगर आप बाहर रह रहे हैं तो बस थोड़े दिन की बात है, उससे आप अपना जो रूटीन है उसको चलाते रहिए, उसके बाद आपके फिर से आप बाहर से खाना पीना खा सकते हैं, कोई उसमें हर्जा नहीं है। लेकिन अभी बीमार पड़ने का समय नहीं है। अगर अभी आप बीमार पड़े तो पूरी एक साल की मेहनत खराब है, मतलब पूरा एक साल जो आपने बहुत कठिन परिश्रम किया है, तपस्या करी, सब बेकार हो जाएगी। तो इन तीन बातों का ध्यान रखें। मॉक को दें सुबह ताकि आपके पास गलतियां सुधारने का समय हो, अगले दिन पे बात ना चढ़े क्योंकि वो अगले दिन बहुत सारी और भी चीज़ें होती हैं। करंट अफेयर को टाइम बाउंड करें, तीन घंटे चार घंटे जो भी देना चाहें, एक टाइम टाइम बाउंड मैनर में ही उसे करें, चाहे सुबह पढ़ें चाहे शाम पढ़ें चाहे रात के सोते समय पढ़ें, लेकिन बिना टाइम बाउंड के मत पढ़ें। तीसरी बात, अपनी सेहत का ख्याल रखें। बिना सेहत अगर अच्छी हुए आप एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे और कितना भी आपने प्रीवियस मेहनत किया हो आपका केवल रिजल्ट ही देखा जाता है, ये नहीं पूछा जाएगा अरे बेटा तुम बीमार हो गए थे इसलिए नहीं हुआ तो तुमको एक चांस और मिलेगा, नहीं, अगले साल ही फिर मिलेगा। तो अपने आप को अगर आपने प्रीलिम्स निकाल लिया है तो थोड़ा सा सीरियस बनाइए, थोड़ा कंट्रोल करिए अपने खाने पीने पर भी। तो मेरे ख्याल से आपको ये बातें समझ में आई होंगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और इस तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, सभी लोगों को बाय।